singh dotasra ने कहा है कि इस बार प्रदेश में पूर्ण बहुमत से हमारी यानी congress की सरकार बन रही है। उन्होंने कहा कि भाजपा के पास चुनाव में कोई मुद्दा नहीं था, उनके प्रदेश अध्यक्ष चुनाव नहीं लड़ पाए। राजेंद्र राठौड़ तारानगर से चुनाव हार रहे हैं। डोटासरा ने कहा कि इस बार के परिणाम चौंकाने वाले होंगे। हमारी योजनाओं पर सरकार ने, जनता ने मोहर लगाई है और शेखावाटी क्षेत्र में तो हमें बड़ी बढ़त मिलेगी। govind singh dotasra ने कहा कि पिछली बार से भी ज्यादा सीटें congress जीतेगी। उन्होंने कहा कि भाजपा के कई बड़े नेता चुनाव हार रहे हैं।
भाजपा तो पहले दिन से आपस में झगड़ रही थी, भाजपा की कोई नीति नहीं थी, उसके पास कोई एजेंडा नहीं था। पाँच साल में उसने कोई ऐसा विपक्ष की भूमिका में कुछ किया नहीं। वो तो मुंगेरी लाल के हसीन सपने देख रहे थे, आठ दस एक मुख्यमंत्री बने बैठे थे। यहाँ पर आप देखिए कि cp joshi जी तो खुद चुनाव नहीं लड़ रहे हैं और एक सीट जिताने की क्षमता नहीं रखते हैं। राजेंद्र जी राठौड़ साहब हैं, वो खुद चुनाव हार रहे हैं। और यहाँ वसुंधरा राजे जी के साथ में जिस प्रकार से पाँच साल इन्होंने किया, तो मैं समझता हूं कि उनके नेतृत्व को आलाकमान ही नहीं माना तो जनता कैसे मानती।
भारतीय जनता पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया एक दिवसीय यात्रा पर आज बांसवाड़ा पहुंचे और उन्होंने माता त्रिपुर सुंदरी के दर्शन किए। यहां उन्होंने भाजपा जिला अध्यक्ष लालचंद पटेल, पूर्व जिला अध्यक्ष गोविंद सिंह राव और अन्य की मौजूदगी में विशेष पूजा अर्चना की। इसके बाद पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि प्रदेश में 125 से 150 सीट जीतकर भाजपा की सरकार बनेगी। उन्होंने congress पर आरोप लगाते हुए कहा कि जब तक काउंटिंग नहीं होती तब तक congress के लोग खुशी मना सकते हैं। सीएम के फेस के।